नमस्ते मैं सुमन शर्मा मैंने अपनी इस वीडियो में समा के चावल की खीर बनाने की विदी बताई है उमीद है मेरी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा और पसंद आएगी पसंद आने पर लाइक का बटन प्रेस करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाग समा के चावल की खीर बनाने के लिए मैंने ये हाफ लिटर दूद लिया है ये फूल क्रीम दूद लिया है मैंने और ये समा के चावल लिया है ये मैंने वन टेबल स्पून समा के चावल लिया है इन्हें मैंने दस मिनेट के लिए पानी में भीगने के लिए छोड़ दिया है और ये वन टेबल स्पून चीनी ली है चीनी आप अपने स्वात के हिसाब से कम्या जादा कर सकते हैं और एक कप मैंने पानी लिया है ये साधा द्राइ फूड में मैंने चिरोण डी लिए है फोड़ी इसे मेंने दस मिनिट के लिए फैंप पानी में भीघने के लिए और यह काजु लिएं निदा उन porch at ''्यू tap को मैं छोटे चोटे को बीधे फिर चावल डाल दिया हम 2 लीटर अपानि कृटा पानी तो भीन और अवाक पना शुबysis समाह के हम चावलर दाल दोडिए को अब हम उबलने देगे और फिर हम चावल डाल अब दूद उबल गया है हम ये समा के चावल डाल देंगे दूद उबलने के बाद और इसे चम्मत से चला देंगे चावलों को डालने के बाद थोड़ा चम्मत से चला देंगे समा के चावल डालने के बाद ये साथ मिनट बाद ही नर्म हो गया चावल गया है तो अब हम इन्हें इसमें ड्राइफुट डाल देते हैं ये चिरोंजी डाल दूंगी मैं और काजू, समा के चावल की खीर बहुत जल्दी बन जाती है, मिला देते हैं इसमें, और सिम गैस पर ही हम इसे पकाएंगे, पांच मिनिट और पकाएंगे इसे, खीर गाड़ी भी हो गई है, थोड़ी सी और गाड़ी कर लेंगे, ड्राइफूट डालने के बाद हमने समा की इस खीर को पांच मिनिट और पकाया है, अब ये खीर काफी गाड़ी हो गई है, और बनकर त्यार हो गई है, अब हम इसमें चीनी डाल देंगे, ये मैंने वन अगर मीठा ज्यादा खाना पसंद करते हैं, तो और थोड़ा सा मीठा डाल सकते हैं इसमें, इसे भी मिला देंगे, और अब हम गैस बंद कर देंगे, ये खीर हमारी बन गई है, समा के चावल की ये खीर त्यार है, खाने के लिए,